नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं विजय। बच्चों आज हम यूनिट फोर का दूरिक समष्टि का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं, ठीक है। तो आइए आज हम इस दूरिक समष्टि में क्या-क्या क्वेश्चन देखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उसके बारे में बात करते हैं। जो हम क्वेश्चन करा रहे हैं प्यारे बच्चों, बिल्कुल उसको पहले कर लीजिएगा, उसके बाद बाकी क्वेश्चन कीजिएगा। आइए बात कीजिए। पहला है देखो Bsc 3rd year Maths paper 1 real analysis, IMP question है यूनिट 4 का। ये है दूरिक समष्टि Metric space. देखिए प्यारे बच्चों, पहला आपको करना है, मान लो x एक रिक्त समुच्चय है तथा d such that x cross x tends to r इस प्रकार है कि d x y is equal 0 यदि x is equal y, 1 यदि x not is equal y, तो दर्शाइए कि डी एक्स के लिए क्या है, एक दूरिक है। दूसरा, समतल में यदि x is equal a one b one है और y is equal a two b two है, बिलोंग कर रहा है आर स्क्वायर को, समतल है मतलब आर स्क्वायर को बिलोंग करेगा, तथा प्रतिचित्रण d such that r square cross r square tends to r परिभाषित है d x y is equal square root a one minus a two का whole square plus b one minus b two का होल स्क्वायर, तब दर्शाइए कि डी आर स्क्वायर पर दूरिक है। इसको करना है। ये परिभाषा देखना है प्यारे बच्चों, कल्प दूरिक समष्टि और छद्म दूरिक समष्टि। तो दूरिक समष्टि से थोड़ा बार अंतर है, बाकी सब वही है। देखिएगा, मान लो एक्स डी कोई दूरिक समष्टि है तथा एम एक धनात्मक संख्या है, तब एक्स के लिए एक दूरिक डी स्टार इस प्रकार विद्यमान है कि दूरिक समष्टि x D star del x is less than equal than M सहित परिबद्ध है। प्यारे बच्चों ये सब क्वेश्चन करके जाइए, याद रखिएगा, ठीक है। एक दूरिक समष्टि, एक दूरिक समष्टि एक्स डी में सिद्ध कीजिए mod d x z minus mod d y z is less than equal than d x y for every x y z belongs to Z. मान लो डी एक रिक्त समुच्चय एक्स पर दूरिक है, तब दर्शाइए कि D star x y is equal d x y upon one plus d x y. प्यारे बच्चों दूरिक है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है, देखिए किसी दूरिक समष्टि में प्रत्येक विवृत गोलक एक विवृत समुच्चय होता है। बहुत इंपॉर्टेंट, बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट है, ये करके जाना ही है। किसी दूरिक समष्टि में परिमित संख्या में विवृत समुच्चयों का सर्वनिष्ठ विवृत होता है। किसी दूरिक समष्टि में प्रत्येक संवृत गोलक एक संवृत समुच्चय होता है। किसी दूरिक समष्टि में एक परिमित संख्या में संवृत समुच्चयों का संघ या सम्मेलन संवृत होता है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों। और किसी दूरिक समष्टि में प्रत्येक अभिसारी अनुक्रम एक कौशी अनुक्रम होता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, इसको भी करके जाइए, करना तो सभी को है ये, ठीक है। दूरिक समष्टि में प्रत्येक कौशी अनुक्रम परिबद्ध होता है, प्रत्येक कौशी अनुक्रम परिबद्ध होता है प्यारे बच्चों। तो हम इसमें 12 क्वेश्चन दिए हैं, पहले 12 क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिएगा, उसके बाद यदि आपके पास समय है तो और कर लीजिएगा। बिल्कुल इसमें से आना है प्यारे बच्चों, याद रखिएगा, ठीक। तो चलिए आज का क्लास यहीं तक रखते हैं प्यारे बच्चों। यदि अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को जरूर बताइए। धन्यवाद प्यारे बच्चों, नमस्कार।